Hello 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 प्यारे फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आपका NEETNation के अमेजिंग चैनल में bahubali physics की सीरीज में। मेरा नाम है महेंद्र सिंह और मैं हूं आपका फिजिक्स एजुकेटर। बच्चों, अब आप सोच रहे होंगे कि बाहुबली PYQs ये क्या नई चीज लेकर आ गए भैया। मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था bahubali physics का एक शेड्यूल, जिसमें मैंने आपसे कहा था कि ये तो बस शुरुआत है, अभी बहुत कुछ ऐसा है जो छोटे-छोटे रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको मिलेगा, जो आपकी प्रिपरेशन में चार चांद लगाने वाला है। नीट के बारे में हम सब लोग जानते हैं, कुछ ऐसे टॉपिक्स जिनसे लगातार क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, कई बार एज इट इज सवाल रिपीट हो जाते हैं, एटलीस्ट कॉन्सेप्ट पर, सिमिलर कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो ऐसे ही छोटी-छोटी क्लासेस में रिकॉर्डेड फॉर्म में मेरी कोशिश रहेगी कि हर दिन सुबह 6 बजे और शाम 6 बजे videos आपको मिल जाए। मैं कोशिश करूंगा, क्योंकि मेरा शेड्यूल Offline online दोनों होने की वजह से बहुत टाइट रहता है। अभी भी आप मेरे चेहरे पर थकान देख सकते हैं, लेकिन यही तो वो वक्त है जिसमें आपके लिए मुझे काम करना है। तो बाहुबली PYQs में आज पहला जो बाहुबली टॉपिक है वो है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। इससे लगातार 2004, 5, 6, 7, 8, 9, 10 से लगाकर अब तक लगभग हर साल सवाल पूछा ही जा रहा है। तो 2024 में भी इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस बनते हैं। तो आइए दो चार ऐसे सवाल करते हैं जिससे पूरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आपका रिवाइज भी हो जाएगा और पीवाईक्यू क्वेश्चंस भी हो जाएंगे। तो पहला सवाल आप सब लोगों की आंखों के सामने वो ये रहा। Light of frequency 1.5 times the threshold frequency is incident on the photosensitive material. What will be the photoelectric current if the frequency is halved and intensity is doubled? देखिए, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी वो मिनिमम फ्रीक्वेंसी होती है जिसके नीचे अगर आप चले गए तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं होगा। और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। Intensity is responsible for number of photons and hence number of photoelectrons and hence photoelectric current. Intensity बढ़ाओगे फोटोइलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगा। काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम पे कोई फर्क नहीं पड़ता है और स्टॉपिंग पोटेंशियल पर भी इंटेंसिटी का कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहां पर जब आपने 1.5 टाइम्स फ्रीक्वेंसी लिया बेटा, तो 1.5 टाइम्स ऑफ न्यू नॉट लिया, लेकिन जैसे आपने अगली फ्रीक्वेंसी को न्यू डिवाइडेड बाय 2 कर दिया, यानी कि वो वैल्यू कितनी हो गई बेटा, 1.5 nu naught divided by 2, यानी कि वैल्यू हो गया 0.75 nu naught and this value is less than nu naught बेटा। इसका मतलब क्या हुआ कि फ्रीक्वेंसी आपने क्या कर दी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम, तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो जाएगा, जीरो। अभी ताजा ताजा 2020 का सवाल है। चलिए अगले सवाल में चलते हैं। Photocell employ photo electric effect to convert. Photo electric effect में क्या होता है, आगे चलते हैं। Charge change in frequency of the light into the change of electric current. भैया मैंने आपको क्या बताया कि फ्रीक्वेंसी का करंट के साथ कोई लेना देना नहीं है, है ना।
जो लेना देना है करंट के साथ वो किसका, इंटेंसिटी का। तो यहां पर change in intensity of illumination into change in photo electric current, ये बिल्कुल सही है। देखिए यहां पर number of photo electrons per unit time जब आप देखोगे तो वो होता है P lambda divided by H C, number of photons per second. P जहां पर क्या बेटा, पावर, पावर को आप क्या लिखेंगे यहां पर, इंटेंसिटी इनटू ए। तो आपका N is directly proportional to power, power is directly proportional to intensity. तो इंटेंसिटी बढ़ाओगे नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ेगा, जिससे यहां पर फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगा। आई बात समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, पांच वोल्ट का source emits monochromatic light of wavelength 5000 angstrom when placed at 0.5 meter away. It liberates photoelectrons from the photosensitive metallic surface. When the source is moved to a distance of 1 meter, the number of photoelectrons liberated will be reduced by a factor of. जब सोर्स को दूर ले जाओगे प्लेट से, तो सोर्स को दूर ले जाने से इंटेंसिटी चेंज हो जाएगा, बिकॉज इंटेंसिटी क्या होता है, इंटेंसिटी होता है पावर पर यूनिट एरिया, और एरिया को आप यहां पर क्या लिखेंगे बेटा, फोर पाई आर स्क्वायर, क्योंकि किसी भी सोर्स से जो लाइट निकलेगी वो चारों तरफ फैलेगी, मतलब स्फेरिकल रीजन में फैलेगी, और स्फेरिकल रीजन का एरिया क्या होगा, फोर पाई आर स्क्वायर. तो इंटेंसिटी कैसी हो गई बेटा, inversely proportional to R square. तो आपने आर को यहां पर क्या कर दिया, बढ़ा के इंक्रीज करके डबल कर दिया, तो इंटेंसिटी जो है आपकी वो क्या कर जाएगी, घट के आई बाई फोर रह जाएगी। मतलब इंटेंसिटी अगर चार गुना कम हुई तो फोटोन्स भी चार गुना कम होंगे, तो फोटो इलेक्ट्रॉन्स भी चार गुना कम होंगे, तो करेक्ट आंसर होगा यहां पर फोर। दो हज़ार सात का सवाल है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब वो बात मेरी ध्यान रखना कि इंटेंसिटी रिस्पॉन्सिबल होती है फोटो इलेक्ट्रिक करंट के लिए और फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्सिबल होती है किस बात के लिए बेटा, तो वो होती है स्टॉपिंग पोटेंशियल या फिर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। ये ग्राफ वाला क्वेश्चन बहुत आसानी से हो जाएगा। The figure shows plot of photo current versus anode potential for the photosensitive surface, their different radiations, which of the following is the correct statement? देखो कर्व ए और बी यहां पर सेम पॉइंट से शुरू हो रहे हैं, इससे एक बात स्पष्ट है कि कर्व ए और बी का स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम है, इसका मतलब कर्व ए का frequency should be equals to curve B का फ्रीक्वेंसी, क्योंकि जहां जहां स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम होगा वहां वहां फ्रीक्वेंसी सेम होनी पड़ेगी, क्योंकि फ्रीक्वेंसी किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, स्टॉपिंग पोटेंशियल के लिए। अब आप देखो यहां पर जरा, जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है बेटा, करंट किस किस का सेम है, करंट यहां पर बी का और करंट यहां पर सी का सेम है, इसका मतलब इंटेंसिटी जो है बेटा बी और सी की सेम हो जाएगी। अब ये बातें ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ते हैं। तो curve A and B represent incident radiation of सेम फ्रीक्वेंसी, बात सही है, बट डिफरेंट इंटेंसिटीज। ये लीजिए, पहला ही सही हो गया, क्योंकि ए और बी का करंट अलग अलग है लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम है, तो फर्स्ट ऑप्शन ही आपका करेक्ट हो गया। अब 2009 में आया था। देखिए जरा अगले सवाल पर बात करते हैं। When light of frequency 2 nu naught, nu naught is the threshold frequency, incident on the metal plate, the maximum velocity of the electron emitted is v1. When the frequency of the incident radiation increased to 5 nu naught, the maximum velocity of the electron emitted from the same plate is v2. The ratio of v1 to v2 is पांच गुना थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी। आइंस्टाइन की इक्वेशन बेटा अगर आप लोगों ने ध्यान से पढ़ा हो, E is equal to five plus, यहां पर अपन लिखते हैं काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, जहां पर E को क्या लिखेंगे बेटा H nu naught, और यहां पर ये लिखेंगे फाइव प्लस, यहां पर ये क्या हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी, और ये हो जाएगा एम वी वन का होल स्क्वायर। यहां पर वी वन फर्स्ट कंडीशन में मैक्सिमम स्पीड है ऑफ इमिटेड इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब आप यहां पर क्या करने वाले हैं, तो इस फाई को क्या लिख सकते हैं बेटा, फाई को लिखा जा सकता है यहां पर एच न्यू नॉट लिखा जा सकता है एवरीबॉडी। तो जब आप यहां पर इसको न्यू नॉट नहीं लिखेंगे, इसको एच न्यू लिखेंगे, माफ कीजिएगा इसको एच न्यू लिखेंगे। तो जब फ्रीक्वेंसी आपकी कैसी है बेटा टू न्यू नॉट है, तो आपका इक्वेशन, ये वाला इक्वेशन क्या हो जाएगा, एच इंटू में आपको लिखना पड़ेगा two nu naught is equal to यहाँ पर फाइव की जगह एच न्यू नॉट और प्लस आप लिखेंगे half m v one square, जिसे इस एच न्यू नॉट को इसमें से माइनस करेंगे तो टू माइनस वन बचेगा हमारे पास h nu naught is equal to half m v one square. Similarly बेटा जब आपने फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करके पांच गुना कर दिया तो पांच गुना करने पर क्या होगा, ये वैल्यू हो जाएगी, अच्छा यहां पर आएगा कितना, तो h इंटू में आएगा फाइव न्यू नॉट, इस तरफ आपके पास आएगा बेटा h nu naught और प्लस आएगा हाफ एम वी टू का स्क्वायर। तो बच्चों यहां पर पांच में से जब वन माइनस होगा तो वैल्यू क्या आ जाएगी, four h nu naught is equal to one divided by m और ये वी टू स्क्वायर। इसको इक्वेशन नंबर वन, इसको इक्वेशन नंबर टू बोलो। When you divide equation number one by two बेटा, तो यहां पर वन बाई फोर बचेगा और इज इक्वल टू आएगा v one divided by v two का होल स्क्वायर। तो v one divided by v two का जो रेशियो है वो आ जाएगा यहाँ पर अंडर रूट के लिए वन बाई टू। तो समझ आ रहा है आप लोगों को, यहां पर करेक्ट ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। तो रेशियो पूछा था V1 to V2 and correct option A हो जाएगा। 2018 में आया है, थोड़ा लिटिल बिट कैलकुलेटिव, लेकिन पूरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट रिवाइज हो गया, तुम्हारी इक्वेशन भी डन हो गई और इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी के रिलेशन भी क्लियर हो गए। तो है ना बाहुबली पीवाईक्यू क्यों कहा मैंने, अब तुम्हें समझ आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते, अगला सवाल देखो क्या बोला है। Photons with energy 5 electron volt are incident on the cathode C photoelectric cell. The maximum energy of the emitted electrons is यहाँ पर 2 electron volt. When photons of energy 6 electron volt are incident on C, no photoelectrons will reach the anode A if the stopping potential of A relative to C is beta.
ठीक है, अब यहां पर देखिए photons with energy 5 electron volt आपको बोला गया है। इंसिडेंट करने से कितनी काइनेटिक एनर्जी बनी? 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। मतलब कि हम लिखेंगे 5 electron volt is equal to work function 5 plus ये हो जाएगा 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यहां पहली इक्वेशन से वर्क फंक्शन पता चल गया टू थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बोलो यस और नो। तो जब आप यहां पर एनर्जी की इक्वेशन लिखोगे E is equal to 5 plus यहां पर आपको क्या लिखना पड़ेगा ई वी नॉट बेटा। तो when you are talking about this, ठीक है, E की वैल्यू क्या लिखोगे 6 electron volt is equal to यहां पर 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और प्लस यहां पर क्या लिखोगे ई वी नॉट। 6 में से जब 3 माइनस करोगे बचेगा कितना बेटा 3 electron volt is equal to E V naught. तो वी नॉट की वैल्यू कितनी आएगी बेटा 3 वोल्ट। बट सुनना ध्यान से, उसने क्या पूछा है, stopping potential of A relative to C, relative to C. अब C का जो पोटेंशियल है बेटा वो पॉजिटिव होता है और A का होता है नेगेटिव, इसलिए आंसर हमें यहां पर माइनस थ्री वोल्ट करना पड़ेगा। एनोड का पोटेंशियल नेगेटिव रखेंगे तभी जाकर इलेक्ट्रॉन्स एनोड पर पहुंचने से बच जाएंगे। ठीक है, अगले सवाल पर आते हैं। बहुत ही सिंपल सवाल है ये भी, फिर से देखो 2016 में, 2016 में ही दो सवाल आ गए। ठीक है, आइए जरा क्या बोल रहा है, when a metallic surface is illuminated with radiation of wavelength lambda, stopping potential is V. If the same surface is illuminated with radiation of wavelength 2 lambda, the stopping potential is V by 4. The threshold wavelength of the metallic surface is, equation same है बेटा, E is equals to 5 plus यहां पर क्या लिखेंगे E V naught, इसको क्या लिखेंगे E को H C divided by lambda, इसे क्या लिखेंगे आप, तो आप इसे 5 ही रहने दीजिए, अभी आगे चल के समझते हैं। और ये क्या हो जाएगा सर E, और यहां पर स्टॉपिंग पोटेंशियल भी हो जाएगा। दोस्तों जब आपने यहां पर वेवलेंथ को क्या कर दिया 2 लैम्डा कर दिया, यानी कि एच सी डिवाइडेड बाय आप इसे 2 लैम्डा करेंगे, यहां पर तो ये 5 रहेगा लेकिन ये क्या हो जाएगा E V divided by 4 हो जाएगा। हमें अगर थ्रेशोल्ड वेवलेंथ निकालनी मतलब इस वाली टर्म को गायब करना पड़ेगा, और इसे गायब करने अगर आप ऊपर वाली इक्वेशन में 4 से इंटू कर दोगे बेटा, सॉरी नीचे वाली इक्वेशन में 4 से इंटू करो, 4 से इंटू करो, 4 से इंटू करो, तो यहां पर 4 से इंटू हुआ, दोनों तरफ अगर हमने 4 से इंटू कर दिया बेटा तो ये 4 और 4 क्या हो गया कैंसिल आपका, राइट। अब आप यहां पर क्या कर सकते हैं, इक्वेशन 2 में से इक्वेशन 1 को माइनस कर दीजिए, तो 2 से ये कैंसिल होके 2 बचा, तो two H C by lambda में से एच सी बाई लैम्डा जाएगा, बचेगा H C by lambda is equal to 4 में से 1 माइनस होगा, बचेगा 3 5 एवरीवन। और मैं 3 5 को क्या लिख सकता हूं बेटा, 3 H C divided by lambda naught, H C H C cancel हो गया, तो लैम्डा नॉट का वैल्यू आ जाएगा 3 लैम्डा, बी ऑप्शन आ जाएगा। क्या ये बात भी समझ आ रही है? बहुत सिंपल चीजें हैं। अगले सवाल पर आते हैं बेटा।
क्या पूछा आप लोगों से? तो आप लोगों से पूछा according to the Einstein's photo electric equation graph between kinetic energy of photo electrons ejected and the frequency of the incident radiation. हमें इक्वेशन पता है E is equal to क्या लिखते हैं बेटा, फाइव प्लस यहां पर क्या लिखते हैं, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। तो you will write kinetic energy maximum is equal to E minus क्या लिखेंगे बेटा यहां पर फाइव, ई क्या हो जाएगा बेटा एच न्यू, फाइव क्या हो जाएगा बेटा एच न्यू नॉट। अब देखो अगर न्यू की value less than nu naught हुई तो नो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, इलेक्ट्रॉन बाहर ही नहीं निकलेगा तो काइनेटिक एनर्जी कहां से लाएगा। इसलिए अगर आप यहां पर y is equal to m x plus c से इसको कंपेयर करोगे तो आपको पता चलेगा कि लाइन तो स्ट्रेट होगी लेकिन यहां पर वो शुरू ऐसे होगी बेटा कहीं किसी फ्रीक्वेंसी से, और वो होगी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। इसका जो स्लोप है वो यहां पर टेन थीटा होगा और वो टेन थीटा यहां पर एच होगा, और ये होता है बेटा कांस्टेंट फॉर ऑल मेटल। ये क्या होता है बेटा, कांस्टेंट फॉर ऑल मेटल, यानी कि चाहे आप कैथोड मटेरियल चेंज कर दो ये स्लोप चेंज नहीं होगा। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, 2004, 1996 दो बार रिपीट हुआ है। आइए अगला एक और सवाल है। In the photoemissive cell with exciting wavelength lambda, the fastest electron has a speed v. If the exciting wavelength is changed to 3 lambda by 4, the speed of the fastest emitted electron will be. तो बेटा जी आपको एक लॉजिक सिखाते हैं, यदि हम इंटेंसिटी को इंक्रीज करके क्या करते बेटा, डबल करते हैं या एन टाइम करते हैं, तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी इंक्रीज होके क्या हो जाएगा बेटा, एन टाइम हो जाएगा। इंटेंसिटी जितने गुना बढ़ाओगे फोटो इलेक्ट्रिक करंट उतने गुना बढ़ जाएगा। लेकिन अगर आपने फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज किया, अगर आपने फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज किया बेटा एन गुना, तो यहां पर आपका kinetic energy maximum more than, more than n times increase हो जाता है बेटा। प्रीवियस वैल्यू से क्या हो जाएगी आपकी, मोर देन एन टाइम्स, ठीक है। इसलिए यहां पर करेक्ट आंसर होगा ग्रेटर देन, क्या होगा बेटा, ग्रेटर देन वी और four by three to the power one by two. 1998 में अगर आप फ्रीक्वेंसी डबल करोगे तो kinetic energy more than double हो जाएगा, stopping potential more than double हो जाएगा, इंटेंसिटी को डबल करोगे तो करंट डबल हो जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये थे Bahubali PYQs on a topic of photo electric effect. सारी कुछ चीजें रिवाइज हो गई। तो बच्चों stay tuned on this channel for your NEET 2024 journey, ठीक है। बहुत अच्छे से सारी चीजें कवर कर रहे हैं हम और बहुत अच्छे से मचा रहे हैं, ठीक है। तो बस इसी तरह से आगे बढ़ते चले जाइए। अगर आप 2025 के लिए अपने किसी जूनियर को या आप में से कोई अगर 2025 का बच्चा देख रहा है, offline अगर आप मेरे साथ पढ़ना चाहते बेटा, तो आप इंदौर के सेंटर पर आकर विजिट कर सकते हैं। नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, you will be get direct 40% off. और अगर आप मुझसे online पढ़ना चाहते हैं तो मेरा एक फाल्कन बैच है और उस फाल्कन बैच में आपको एडमिशन मिल जाएगा केवल फोर ट्रिपल नाइन रुपीज में पूरे साल भर के लिए, with best content, with DPP, with study material, with test series and with the doubt solving support बेटा, केवल 4999 रुपए में।
using code M S live, ये बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, thank you so much, wish you all the very best.